The Merchant of Venice by William Shakespeare. Background Venice में जूज और क्रिश्चियंस दो मेन रिलीजन्स हैं। जूज जो है यहाँ पर माइग्रेट होके आए हैं वेनिस में ट्रेड पर्पस के लिए, और जो वेनिस है वो क्रिश्चियन सिटी है क्योंकि ये क्रिश्चियन डोमिनेटेड है और यहाँ पर मेनली धर्म जो है वो क्रिश्चियंस का है। और पहले क्या होता था, जूज जो थे वो इंग्लैंड में रहते थे, परंतु उनको 1290 में लीगली बैंड कर दिया गया। और फिर जूस ने देखा कि वेनिस में बेटर लॉज हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, और non Venetian, Venetian means Venice के रहने वाले लोग, जो वेनिस के रहने वाले लोग नहीं थे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पर बेटर लॉज थे, और जो जूस थे वो ट्रेडर थे और यहाँ पर आए, उनको अच्छी सपोर्ट मिली, सिटी की इकोनॉमिक वेलबींग भी अच्छा हुआ, सिटी की आर्थिक अवस्था भी सुधरी। परंतु सोलहवीं शताब्दी में वहाँ पर धार्मिक दंगे फसाद क्रिश्चियंस और जूस में काफ़ी बढ़ गए। वेनिस में जूस जो थे वेनिस में अब उनको क्या किया गया, गेटोज में रखा जाने लगा, उनकी एक सीमाएँ बाँध दी, उनको एक एरिया दे दिया भी आपने इसी एरिया में ही रहना है। और जब William Shakespeare ने ये प्ले लिखा, जूज को सेकंड क्लास सिटीजन्स माना जाता था वेनिस में, मतलब दूसरे दर्जे का, उनकी वैल्यू क्रिश्चियंस से काफ़ी कम थी और प्रथम दर्जे के सिटीजन्स क्रिश्चियंस ही थे, उनकी वैल्यू ज़्यादा थी। इसके अलावा जो जूज को वहाँ के जो लॉज थे क्रिश्चियंस के द्वारा सेट किए जाते थे उनको अबे करना पड़ता था, उनकी आज्ञा का पालन करना पड़ता था, उन कानूनों को मानना पड़ता था जो क्रिश्चियंस बनाते थे। और सभी जूज को एक स्पेशल क्लोथिंग डालनी होती थी जिससे उनकी आइडेंटिफिकेशन हो सके, मतलब दूर से पता लगे भी ये जू है, और वो उनको उसी तरीके से ट्रीट करते थे। और जो वेनिशियंस थे, वेनिस के रहने वाले लोग, मतलब मेन क्रिश्चियंस जो थे, वो जूज को ट्रीट करते थे जिस तरीके से उनका मन में आता था, एज they wished. और जूज जो थे उनको किसी भी तरीके से इजाज़त नहीं थी कि उसकी रिएक्शन दें, प्रतिक्रिया दें, प्रतिशोध लें या बदला लें। जूज जो थे उनको अलाउड नहीं था कई प्रकार के काम करने का, मैनी ट्रेड्स, जैसे मिलिट्री में उनको कोई परमिशन नहीं थी काम करने की, गवर्नमेंट जॉब्स की कोई परमिशन नहीं थी, या जो दूसरे क्रिश्चियंस काम करते थे तो उस तरीके से व्यापार भी करने की उनको परमिशन नहीं थी। जो वेनिस जो है वो एक अच्छी सिटी है because ये ट्रेड के लिए हॉटस्पॉट माना जाता है, तो इसलिए जूस यहाँ आए थे, परंतु अब उनको दूसरे दर्जे का सिटीजन माना जाता है, उनको बराबर की रिस्पेक्ट नहीं दी जाती।
जूइश पीपल जो थे वो उनको परमिशन थी कमाना बाय लैंडिंग मनी, लोगों को पैसा उधार देके उसके ऊपर इंटरेस्ट लेना, और इस प्रकार के काम को यूजरी कहा जाता है। और इसमें लेंडर को इजाज़त होती है टू चार्ज इंटरेस्ट, पैसा वसूलना बोरोवर से जो पैसा उधार लेता है। और जो क्रिश्चियंस हैं इस प्रकार के काम को वो इलीगल मानते हैं कि किसी को पैसा देना और फिर उसके ऊपर इंटरेस्ट के लिए कहना, उसका ब्याज लेना। जूस इसके अलावा भी कई प्रकार के भेदभाव का शिकार थे, क्योंकि क्रिश्चियनिटी जो थी उस वक्त का मेन धर्म था, वो पावरफुल फोर्स थी सारे यूरोप में, और शेक्सपियर के टाइम में ऐसा प्रचलन था और लोग उनसे डरते थे, उनसे घृणा भी करते थे। जो क्रिश्चियंस ऐसा सब कुछ करते थे क्योंकि उनके पीछे शायद ये मकसद था कि वो लोगों को कन्वर्ट कर सकें क्रिश्चियनिटी में, मतलब धर्म परिवर्तन करने की उनकी कोशिश रहती थी। और उस वक्त जो धर्म, जैसे जूज की हमने बात की है, जूज से रिलेटेड उनको हिब्रूज भी कहा जाता है जूज को। और ये जहाँ पर ये प्रार्थना करने के लिए जाते हैं, जो इनका मंदिर होता है उसको सिनगोग बोला जाता है। और इनका जो मेन धर्म ग्रंथ है उसको टोरा, और इनके जो भगवान जिसको मानते हैं वो जेजन्स या अब्राहम या एब्रम, इनका जिक्र आता है इनकी धार्मिक किताबों में। और जो क्रिश्चियंस की अगर हम बात करें तो ये जहाँ पर प्रार्थना करने जाते हैं इनका जो मंदिर होता है वो चर्च होता है, और इनकी जो धार्मिक किताब होती है वो होती है बाइबल। और इनकी जो चर्चिज, जो छोटी चर्च होती है उसको चेपल्स बोलते हैं, और इन जो जिनको भगवान मानते हैं वो है जीसस क्राइस्ट। Thank you.